नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, गलत खानपान और ख़राब आदतों के चलते आजकल लीवर में इंफेक्शन, सूजन जैसी समस्याएं आम हो गई हैं। हर बीमारी की तरह लीवर खराब होने से पहले भी शरीर कुछ संकेत देता है, लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि यह संकेत 80% लिवर डैमेज होने के बाद ही मिलते हैं। ऐसे में अगर समय रहने पर इन लक्षणों पर ध्यान न दिया जाए तो यह जानलेवा भी साबित हो सकते हैं। आइए जानते हैं लिवर खराब होने पर शरीर को क्या-क्या संकेत मिलते हैं। नंबर एक, आंखों में पीलापन आना। लीवर में खराबी होने पर सबसे पहला असर आंखों पर दिखाई देता है। इसके कारण आंखें, त्वचा व नाखूनों का रंग पीला पड़ जाता है। इसके अलावा बाइल जूस के अत्यधिक प्रोडक्शन के कारण यूरिन का रंग भी गहरा हो जाता है। नंबर दो, मितली उल्टी आना। बार बार मितली उल्टी होना भी लीवर डैमेज होने का एक संकेत हो सकता है। कई बार उल्टी के साथ खून के थक्के भी निकलने लगते हैं। नंबर तीन, पेट के निचले हिस्से में सूजन आना। पेट के निचले हिस्से में सूजन व दर्द को नज़रअंदाज ना करें, यह भी लीवर खराब होने का संकेत हो सकता है। नंबर चार, नींद ना आना। अचानक नींद में खलल पड़ने लगे और बेवजह थकान महसूस हो तो तुरंत डॉक्टर को दिखाएं। नंबर पाँच, बुखार आना। लीवर खराब होने पर मरीज को बुखार के साथ बेचैनी महसूस होती है। साथ ही इसके कारण मुंह का स्वाद खराब होना और बदबू आने जैसी समस्याएं भी देखने को मिलती है। नंबर छः, भूख न लगना। अचानक भूख न लगने के साथ गैस्ट्रिक एसिड, सीने में जलन और भारीपन की शिकायत भी हो तो डॉक्टर को जरूर दिखाएं। नंबर आठ, नील के निशान पड़ना। कई मामलों पर शरीर पर जगह-जगह नील के निशान भी पड़ जाते हैं। बिना किसी चोट नील के निशान दिखे तो डॉक्टर से संपर्क करें। नंबर नौ, अचानक वजन बढ़ना। अचानक वजन बढ़ना भी लीवर के खराबी का संकेत हो सकता है। लीवर में सूजन के कारण बेली भी सख्त हो जाता है। ऐसे में इसे नज़रअंदाज ना करें। तो दोस्तों, अगर आपको भी ये लक्षण दिखे तो आप भी समझ जाएं कि आपके लीवर में प्रॉब्लम है। दोस्तों, मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ लाइक व कमेंट करें और मेरी ऐसी ही नई नई वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।